मौसम हर दिन अपना रुख बदल रहा है। पश्चिमी विक्षोभ का असर यूपी में दिखने लगा है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दो दिनों से तीन दिनों में तेज आंधी और बारिश के साथ ओलावृष्टि होने की संभावना है और इसी बीच कई जिलों में बादल भी छाए रहेंगे। दिल्ली समेत पूरे यूपी में 19 फरवरी की रात जोरदार बारिश हुई। उत्तराखंड में भी बारिश और बर्फबारी हो रही है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी का असर पूरे यूपी में दिखने लगा है। वहीं मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी विक्षोभ का असर यूपी में दिखाई दे रहा है। आने वाले दिनों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। आगरा समेत आसपास के जिलों में आंधी और ओले पड़ सकते हैं। वहीं तीन दिनों तक बादल भी छाए रहेंगे। मौसम विभाग की भविष्यवाणी के मुताबिक बात करें तो तीन दिनों तक मौसम का मिजाज बदला रहेगा, बादल छाए रहेंगे, आंधी और तेज हवाएँ भी चलेंगी। ओले भी पड़ने का पूर्वानुमान जताया जा रहा है। ओले गिरने से किसानों को भारी नुकसान हो सकता है। गेहूँ की फसल के लिए ओला नुकसानदायक हो सकता है। वहीं लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक मंगलवार को पश्चिमी विक्षोभ उत्तर प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में बारिश के साथ अपना असर दिखा चुका है। वहीं कुछ इलाकों में ओलावृष्टि होने की संभावना भी जताई जा रही है। वहीं आपको बता दें कि आज सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, ज्योतिबा फुले नगर, रामपुर, मुरादाबाद, बरेली, बदायूं, अलीगढ़, एटा समेत कई इलाकों में बारिश होने की संभावना है। यहाँ बारिश का येलो अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का असर अगले दो दिनों तक रह सकता है। मौसम के पूर्वानुमान के मुताबिक 23 फरवरी तक कई जिलों में बारिश हो सकती है। इस दौरान बुधवार को 11 जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और इस दौरान सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, बिजनौर, अलीगढ़, महामाया नगर, फिरोजाबाद, आगरा, मथुरा में तेज बारिश के साथ ही ओलावृष्टि होने की संभावना जताई जा रही है। इसी के साथ आपको बताते चलें कि दिल्ली में आज का अधिकतम तापमान 26.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं न्यूनतम तापमान आज 12 डिग्री तक दर्ज किया जा सकता है। इसी के साथ हवा भी 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी।